दाना दाना सबसे बड़ा यही होता है ना, इसको पहचानते कैसे हैं? आपको इस दाने में देखिए दिख रहा होगा कि ऑयल जो है ना, ये तेल तेल का मात्रा जो है उसमें अच्छा है अच्छा खासा तेल का मात्रा है। अभी थोड़ा सा ये पुराना फ़ीड हो गया पिछले साल का 2023 का। लेकिन फिर भी इसमें देखिए कि आपको नज़र आ रहा होगा तेल का मात्रा ज़्यादा है। फ़ीड देखिए वही अच्छा होता है जिसमें कि तेल का मात्रा हो, थोड़ा सा ज़्यादा तेल का मात्रा हो। आप चेक कीजिएगा फ़ीड ले करके, ऐसे ऐसे करके फ़ीड रख के हाथ ऐसे कीजिएगा तो उसमें तेल का तेल मतलब आपके हाथ में आ जाएगा, चिपकेगा। समझ लीजिएगा वो फ़ीड बढ़िया है। जो फ़ीड सूखा रहता है उस फ़ीड में उतना फैट नहीं रहता है। और कैट फ़िश के लिए भैया फैट वाला फ़ीड बहुत अच्छा होता है, क्योंकि हमें फैट करना है, मछली को वेट बढ़ाना है मछली का तो उसके लिए तो ऑयल वाला जो चाहिए ना फ़ीड। ऑयल वाला फ़ीड ऐसे भी नॉर्मली आप अगर ज़्यादा ऑयल वाला खाते हैं तो डॉक्टर भी बोलते हैं कि फ़ैट बढ़ेगा, तो हमें तो मछली का फैट बढ़ाना ही है जान करके। तो मछली का फैट बढ़ाना है तो मछली का फैट बढ़ाने के लिए आपको ऑयल वाला जो है वो फ़ीड देना ही पड़ेगा। और रही बात की डाय मतलब उसका पाचन क्रिया जो उसको मजबूत करना है, तो उसके साथ हम लोग लीवर टॉनिक देते हैं। सप्ताह में एक दिन दो दिन सप्ताह में लीवर टॉनिक का यूज़ करते हैं, तो पाचन क्रिया भी मजबूत रहता है। फैट वाला भोजन भी देते हैं तो बॉडी वेट स्पीड से ग्रोथ करता है। जब स्पीड से ग्रोथ करेगा तो अच्छा खासा बॉडी वेट होगा, और जब हार्वेस्टिंग करेगा तो मछलियों में वेट रहेगा। बहुत सारे ऐसे कंपनी हैं जिसमें कि फैट ये वाला जो है ना, ये ऑयल वाला फ़ीड नहीं आता है। और ये ऑयल वाला जो फ़ीड है ना, इसका वेट आप कभी एहसास कीजिएगा, इसका वेट जो होता है वो भारी होता है। नहीं तो आप कभी ट्राई कीजिएगा। देखिए मैं बहुत सारे कंपनी का फ़ीड यूज किया हूँ। एक हो गया द, द, आपका सीपी कंपनी, उसका यूज किया हूँ जो कि सबसे अच्छा होता था फीड, उसका यूज किया हूँ। उसके बाद फिर यूज किया हूँ आपका आईबी कंपनी का, दयाल का किया हूँ, न्यूट्री प्लस किया हूँ, श्री राम का किया हूँ, सारे कंपनी का फीड यूज किया हूँ। इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जिस फीड में ये ऑयल हो उसी कंपनी का आपको फीड यूज करना है। तो इतना सा आपको समझ में आ गया होगा, आगे फिर मैं आपको समझाऊंगा। तो किसान भाइयों, हम लोग जो है दाना पे बात करने वाले हैं आज। ये मछली का जो दाना है इसी पे बात करने वाले हैं। यहाँ पे देखिए बहुत सारे किसानों के साथ फ्रॉड होता है यहाँ पे, तो इसीलिए आप इस जगह पे थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा और अच्छे से देखिएगा। तीन चीज़ मैं आज बताऊंगा आपको, तीन चीज़ जो है उस पर फोकस करना है और अच्छे से देखना है। पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मछली को जब भी दाना दें, जिस कंपनी का दाना दें, आपको जिस कंपनी से स्टार्टिंग कर रहे हैं खिलाना, उसी कंपनी को लगातार खिलाना है, शुरू से लेकर लास्ट तक उसी कंपनी का खिलाना है, बीच में छोड़ना नहीं है। दूसरा कंपनी को बीच में ऐड नहीं करना। अब ऐसा क्यों नहीं करना है, तो हर जो फीड का स्मेल होता है ना, महक जो होता है ना, वो अलग-अलग होता है, चेंज होता है। तो जिस कंपनी का आप फीड दे रहे हैं मछली को, और जस्ट आप अगले दिन अगर दूसरे कंपनी का फीड दीजिएगा तो उस कंपनी का जो महक होता है, स्मेल होता है ना, वो अलग होता है। तो अलग-अलग स्मेल होने की वजह से मछलियाँ खाना नहीं खाती है अच्छे से। तो आप जिस कंपनी का दे रहे हैं शुरू से लेकर लास्ट तक एक ही कंपनी का यूज कीजिएगा। अब बात करते हैं किसान भाइयों की देखिए, मैं आपको बता देता हूँ पहले ही, दूसरी जगह पे, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे किसानों को नुकसान होने का संभावना ज़्यादा रहता है। अब किस वजह से नुकसान होता है वो मैं आपको बताता हूँ। मछली को जब भी दाना देते हैं, उसके पहले आप डिसाइड कर लें कि हमारे पैकेट में कितना पैसा है। आप मछली जब भी जीरा डालते हैं, गिराते हैं, उस टाइम आप डिसाइड कर लें कि हमारे पास कितना पैसा है, कितना दाना मतलब कि बच्चा गिराना है मछली का। वो डिसाइड हो जाने के बाद फिर जब आप फीडिंग कराइएगा तो शुरू से लेकर के लास्ट तक आपको फीडिंग कराना है, गैप नहीं करना है। अगर आप गैप करते हैं कि पैकेट का पैसा ख़त्म हो गया, मानते हैं मतलब पैसा ख़त्म हो गया है और मछली को दस दिन भूखा रखे, फिर उसको आप फ़ीड दे रहे हैं तो दस दिन के बाद फ़ीड दे रहे हैं तो होता क्या है कि अगर मछली आपका मतलब कि दो सौ ढाई सौ ग्राम का हो गया है, ढाई सौ ग्राम का मानते हैं, ढाई सौ ग्राम का मछली हो गया है, उसको आप दस दिन फ़ीड देना बंद कर दिए तो वो ढाई सौ ग्राम से आपका मछली जो है वो आपका दो सौ चालीस ग्राम, दो सौ तीस ग्राम पर आ जाएगा, वेट लॉस हो जाएगा। कैटफिश में बहुत ज़्यादा ऐसा होता है। तो वेट जैसे ही लॉस हुआ, दस दिन आपका गैप हो गया, वेट लॉस हुआ, लगातार जब आप ऐसा करते हैं, लगातार जब आप भूखे रखते हैं तो वेट लॉस होता है। और जैसे ही वेट लॉस हुआ, उसको आपका पहले कितना था, ढाई सौ ग्राम का, वेट लॉस होकर कितना हो गया, दो सौ तीस ग्राम का। अब दो सौ तीस ग्राम से फिर से मछली को दो सौ पचास ग्राम तक लाने में आपका जो है फिर दस दिन का एक्स्ट्रा भोजन चले जाएगा, या पाँच दिन का ही चले जाए एक्स्ट्रा भोजन, लेकिन उतना बॉडी वेट तक लाने में, ढाई सौ ग्राम तक बॉडी वेट लाने में आपका पाँच से सात दिन का जो है वो खाना बेकार हो जाएगा। तो ऐसा अगर आप हर दो से तीन मंथ में कीजिएगा तो आप समझ लीजिए कि आप जो एक महीने तक फीड कराइएगा वो आपका फीड वेस्ट चले जाएगा, मतलब ख़त्म हो जाएगा, वो वेस्ट चले जाएगा। तो आप समझ लीजिए कि आपको प्रॉफिट जो होने वाला था वो पहले ही आपने ख़त्म कर चुका है, वो लॉस में आप चले गए पहले ही, तो प्रॉफिट नहीं होगा वैसे जगह पे। तो एक बात का हमेशा ध्यान रखें कि फीड जो कराना है भैया शुरू से लेके लास्ट तक कराना है फीड, जब तक हार्वेस्टिंग नहीं हो जाए। हाँ, 500 ग्राम के बाद जो होता है वो सप्ताह में एक दिन जो होता है वो फीड को छोड़ना होता है, सप्ताह में एक दिन फीड हम लोग नहीं देते हैं। तो वो मैं आगे आपको और बताऊंगा, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं आपको ये चीज़ बता दिया।